अब मैं भगवान से प्रे ही कर सकती हूँ कि भाई सीज़न थ्री अच्छा हो। Hey guys welcome back to my channel so finally मैंने देख ली है illegal season 2 सो, इसका सीज़न वन पिछले साल आया था मई में। सो, वो भी मुझे एवरेज लगा था। एंड ये सीरीज़ क्या एवरेज से अच्छी हो पाई है? उसका लेवल अप हुआ है या वही डिजास्टरस है? कैसा है? एंड इसका जो स्टोरी है वो कितना आपको एंगेज करके रखती है? किसका परफॉर्मेंस अच्छा है? क्या खास बात है? सब कुछ हम डिस्कस करेंगे डिटेल में इस रिव्यू में। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। पसंद आ जाए थोड़ा सा भी लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को हिट करना मत भूलिए। तो जल्दी से शुरू करते हैं रिव्यू। पहले डिस्कस करते हैं स्टोरी। तो स्टोरी है यहाँ पे निहारिका सिंह एंड यहाँ पे जे जे यानी कि जनार्दन जेटली। तो ये जनार्दन जेटली जो है वो अभी पॉलिटिक्स का रुख कर रहा है एंड वह जो निहारिका सिंह है वो उसके फर्म में और काम नहीं करती, वो खुद का भी एक लॉ फर्म पुनीत के साथ मिलके प्लेड बाय सत्यदीप मिश्रा उसके साथ मिलके जो है वो एक लॉ फर्म मतलब खोल चुकी है अपना। अब जो है ये मतलब लड़ाई जो है पर्सनल हो गई है। अब निहारिका जो है किसी भी हाल में जीतना चाहती है, जनार्दन को मुंह तोड़ जवाब देना चाहती है। अब इन दोनों में कौन जीतता है कौन हारता है, यही है रेस्ट ऑफ द स्टोरी इस वेब सीरीज़ की। तो अब बात करते हैं हम यहाँ स्क्रीन प्ले की। तो देखिए गाइज, यहाँ पे स्टोरी जो है वो कुछ भी ज़्यादा प्रोफेशनली नहीं लग रहा है, ये ज़्यादा पर्सनली लग रहा है। तो ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे स्टोरी जो दिखाई गई है कि भाई एक दो इंसान जो है वो मतलब किसी एक प्रोफेशनल लेवल पे कुछ उनके साथ होता है जो फर्स्ट सीज़न में हुआ था, जो अगर आप नहीं देखे हो तो आप देख लोगे तो पता चल जाएगा आपको। उसी की वजह से जो सीज़न टू में उनके बीच एक रिफ्ट क्रिएट होता है, उसके बाद जो है ये दोनों पर्सनल लेवल पे अटैक करना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पे स्टोरी का जो बिल्डअप है ना, वो स्टोरी सुनने में बड़ा अच्छा लग रहा है कि भाई शय और मात का मतलब खेल चल रहा है, कौन किसका शय होगा किसका मात होगा, किसके फेवर में कौन सा सिचुएशन होगा। लेकिन भाई यहाँ पे स्क्रीन प्ले इतनी एंगेजिंग है नहीं। आठ एपिसोड्स है तो आपको सारे के सारे एपिसोड्स बड़े फ्लैट लगेंगे, एंगेजिंग फैक्टर है ही नहीं। आई इसमें एक ही बात अच्छी है कि यहाँ पे जो है फोर्टी फाइव फिफ्टी मिनट्स के सिर्फ एक ही एपिसोड लास्ट वाला एंड कोई बीच वाला एपिसोड छोड़ देने के बाद और सारे जो एपिसोड्स हैं वो इतने ज़्यादा लेंथी मतलब फिफ्टी एक घंटे के नहीं है। और एक बात भी है गाइज, यहाँ पे मैं एक बात बोल दूँ, यहाँ पे स्टोरी का जो एंगेजिंग फैक्टर कुछ है नहीं और court room drama में जो है वो इंटरेस्ट आपका नहीं बनता, क्योंकि court room drama में जब कोई एक डिफेंड कर रहा है, नहीं तो कोई किसी को क्रिटिसाइज़ कर रहा है, नहीं तो कोई कोई किसी को मतलब उसके अगेंस्ट में उसके जो षड्यंत्र रच रहा है, नहीं तो दो लॉयर जब वो दोनों एक केस लड़ रहे हैं तो उन दोनों के बीच में वो रैपो दिखना चाहिए ना। यहाँ पे वैसा नहीं दिखता। जब भी, भी आप देखोगे निहारिका सिंह एंड जनार्दन जेटली का उसमें कुछ आपको मज़ा नहीं आता वो court room drama में। यहाँ पे निहारिका सिंह और किसी और आ, मतलब किसी और लॉयर का अगर कुछ भी हो रहा है सीन तो वहाँ पे भी आपको मज़ा नहीं आता। इन शॉर्ट यहाँ डायलॉग्स भी उतने ज़्यादा अच्छे नहीं है। अब मैं आपको बोल दूँ कि भाई एक एपिसोड देखने के बाद आपको पता चल जाएगा भाई नहीं ये सीरियल सॉरी ये सीरीज़ जो है मेरे बस का बात नहीं है। तो ओवरऑल बोल दूँ screen play is very dull. तो अब बात करते हैं हम ये कास्ट के काम की। तो भाई बहुत अच्छा अच्छा एक्टर्स है इसमें। तो मैं यहाँ नेहा सिंह की बात कर ले सॉरी नेहा शर्मा की बात कर लेती हूँ जो यहाँ पे निहारिका सिंह का कैरेक्टर प्ले कर रही है। तो उनका कैरेक्टर जो है मतलब बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, she is main lead and उनका काम मुझे इतना ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं लगा, उनका काम डिसेंट है। अब उनके अलावा जो सत्यदीप मिश्रा है यहाँ पे एंड यहाँ पे तनुज वीरवानी है, यहाँ पे Piyush मिश्रा जी हैं, यहाँ पे Akshay ओबराय है, पारुल गुलाटी है, इनके अलावा और बहुत सारे एक्टर हैं जिनका काम जो है मुझे उनके अकॉर्डिंग डिसेंट ही लगा। Piyush मिश्रा जी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, उनको छोड़ देने के बाद सबका काम डिसेंट ही है। देखिए गाइज मैं क्या ही बोलूँ, मतलब एक्टर का डायरेक्टर के ऊपर डिपेंड करता है ना भाई कि वो एक्टरों से कैसा काम निकलवाएगा। तो यहाँ पे डायरेक्टर ही उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, मुझे ऐसा फील हुआ डायरेक्टर कुछ काम इतना ज़्यादा किया नहीं है एंड मुझे इतना ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं लगा भाई कि आउटस्टैंडिंग नहीं लगा भाई एक्टर, मैंने किसी सीन में ऐसा नहीं लगा भाई कि इस एक्टर ने तो भाई इस सीन में इतना बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है, नहीं मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हुआ। भले ही ये सारे एक्टर्स बहुत सारे प्रोजेक्ट्स में काम कर चुके हैं लेकिन ऐसा कोई वाव फैक्टर नहीं तो भाई बहुत अच्छी एक्टिंग की, नहीं तो इम्प्रूव हुआ है, नहीं तो इस सीन में उसने मेहनत की है, वैसा कुछ नहीं लगता। तो ओवरऑल बोल दूँ तो एक्टर्स के काम जो है वो डिसेंट ही है, जबकि और अच्छा हो सकता था, इम्प्रूव हो सकता था। तो अब बात करते हैं हम यहाँ डायरेक्शन की। तो अश्विनी चौधरी जी का जो डायरेक्शन है ना वो भाई बहुत ही ज़्यादा, मैं क्या बोलूँ, मतलब मैं टिप्पणी नहीं कर सकती क्योंकि मैं जो क्या है ये, मतलब स्क्रीन प्ले तो इतनी अच्छी है नहीं, अब डायरेक्टर को ब्लेम करके क्या मिलेगा, तो मैं ब्लेम नहीं करूँगी, उनका डायरेक्शन भी डिसेंट टाइप का ही है मैं बोलूँगी, below average you can say. And यहाँ राइटिंग ही सबसे बड़ा विलन है इस सीरीज़ का। इतना ज़्यादा मतलब सेकंड थर्ड एपिसोड पहुंचने के बाद कुछ भी हो रहा है, जब मतलब कुछ भी सीन अगर हो रहा है तो आपको इंटरेस्ट बनते ही नहीं, आप सोचते हो भाई ख़त्म करो नहीं तो बंद करते हैं यार। मुझे तो रिव्यू करना था इसलिए मैं ज़बरदस्ती दोपहर के नींद हराम करके बैठी थी, अदरवाइज़ मुझे ऐसा नहीं लगता कि भाई आप अपना प्रीशियस टाइम इस पर देना चाहिए। सो, मैं इसे रेट करूँगी यहाँ पे two stars out of five star. मैंने सिर्फ वन वन स्टार इसलिए नहीं दिया क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है, या एक्टर्स जो हैं वो अच्छे हैं, मतलब पोटेंशियल है उनमें, लेकिन उनका काम जो है डिसेंट है, इसी की वजह से। अदरवाइज़ मैं नहीं कहूँगी कि भाई ये सीरीज़ आपको देखनी चाहिए। भाई सीज़न वन जैसा था सीज़न टू भी वैसे ही है, कुछ आउटस्टैंडिंग इतना है नहीं। मुझे नहीं पता भाई किसने सीज़न टू की मांग की। अभी और एक बात बोल दूँ, ये जैसा सीज़न टू ख़त्म हो रहा है ना, इससे पता चल रहा है सीज़न थ्री भी आएगा।
अब मैं भगवान से प्रे ही कर सकती हूँ कि भाई सीज़न थ्री अच्छा हो, अदरवाइज़ और क्या ही कर सकते हैं भाई। सो, कैसी लगी आपको रिव्यू प्लीज़ comment सेक्शन में ज़रूर comment कीजिएगा। पसंद आ गई तो लाइक शेयर करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं आपसे मिलूंगी और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।